Hello all, welcome to my YouTube channel Fun and Learn with Shalini. आज हम आपके लिए फिर से एक मज़ेदार कहानी लेके आए हैं। ये कहानी कुछ बच्चों ने सुनी होगी, जिन्होंने नहीं सुनी है वो इस कहानी को सुनिए और इसे याद करिए, और इसमें जो एक सीख है बहुत अच्छी, वो आपके लिए सबसे ज़्यादा काम की है। शुरू करते हैं। बिल्लियाँ और बंदर। ये कहानी दो बिल्ली और एक बंदर की है। ठीक है, शुरू करते हैं। एक बार दो बिल्लियाँ जंगल में घूम रही थीं। उन्हें एक रोटी दिखाई दी। दोनों बिल्लियाँ उसे खाने के लिए झगड़ने लगी। दो बिल्लियाँ जंगल में घूम रही थी, उन्हें एक रोटी दिखाई दी। उस रोटी को देखकर इस बिल्ली ने कहा, ये रोटी मैं लूँगी, और इसने कहा, ये मैं लूँगी। इसने कहा, मैं खाऊंगी, इसने कहा, मैं खाऊंगी। उस एक रोटी के पीछे ये दोनों बिल्लियाँ आपस में झगड़ने लगी। तभी वहाँ एक बंदर आया। बंदर बोला, इन दोनों का झगड़ा सुनकर पेड़ पर एक बंदर बैठा था, वो कूद के तुरंत उनके पास आ गया। आकर उनसे बोला, लाओ यह रोटी मुझे दे दो। क्या कहा उसने बिल्लियों से कि तुम लोग झगड़ो मत, लाओ ये रोटी मुझे दे दो, मैं इसे तुम दोनों में बराबर बराबर बांट देता हूँ। तुम दोनों झगड़ो मत, ये रोटी मुझे दे दो और मैं इस रोटी को तुम दोनों में बराबर बराबर हिस्सा कर देता हूँ। बंदर ने रोटी के दो टुकड़े किए और बोला, अरे इनमें एक टुकड़ा बड़ा है। बंदर ने क्या किया, उस रोटी को बीच से आधा करने की बजाय उसने एक टुकड़ा थोड़ा छोटा तोड़ा और दूसरा टुकड़ा बड़ा तोड़ा और फिर बोला, अरे इनमें से तो एक टुकड़ा बड़ा है। ऐसा क्यों करा उसने? ऐसा उसने अपनी चालाकी की वजह से करा, ऐसा उसने जानबूझकर किया। टुकड़ा करके बोला, अरे इनमें एक टुकड़ा बड़ा है।
फिर उसने बड़े टुकड़े का थोड़ा हिस्सा खा लिया। अब जो ये एक टुकड़ा था, इसने एक छोटा किया, एक बड़ा किया। फिर दोनों को बराबर करने के लिए इसने क्या किया, ये जो बड़ा टुकड़ा है इसमें से थोड़ा सा पीस तोड़ा और उसने ये दिखाने के लिए कि चलो इस बड़े पीस में से थोड़ा सा मैंने मुंह में डाला कि दोनों पीस अब बराबर हो जाएंगे, इसलिए उसने क्या किया, बड़े रोटी में से एक छोटा सा टुकड़ा तोड़ा और उसे खा गया। इस प्रकार बंदर हर बार रोटी के एक टुकड़े को दूसरे से बड़ा बताता रहा। पहले इधर का बड़ा बताता, फिर इसमें से काट के खा जाता, फिर कहता इधर की रोटी बड़ी हो गई, फिर उसका काट के खा जाता, फिर कहता अरे अब तो इधर की बड़ी रह गई, फिर उसमें से खा जाता, फिर कहता नहीं इधर की बड़ी रह गई, उसमें से खा जाता। ऐसे कर कर के बार बार बंदर हर बार रोटी के एक टुकड़े को दूसरे से बड़ा बताता रहा और खाता रहा। धीरे धीरे वह पूरी रोटी खा गया। उन दोनों को ये कहता रहा और धीरे धीरे वो पूरी रोटी खा गया और वहाँ से ये कह के अब तो रोटी ख़त्म हो गई, वहाँ से चला गया। बिल्लियाँ मुंह लटकाकर देखती रह गईं और अंत में बहुत पछताईं। क्यों पछताईं वो? उन्हें ये समझ में आया कि अगर हम आपस में लड़ाई नहीं करते, हमें एक रोटी मिली थी, हम उस रोटी को आधा आधा बांटते और दोनों खा लेते। लेकिन बंदर ने उसका फ़ायदा उठाया। बंदर ने उन दोनों को मूर्ख बनाकर उनकी रोटी को तोड़ता रहा और कहता रहा दूसरा टुकड़ा बड़ा है, फिर इधर की तोड़ी, कह दिया इधर का टुकड़ा बड़ा है, फिर इधर की तोड़ी, बोला इधर का टुकड़ा बड़ा है। और जो टुकड़ा उसमें से तोड़ता उसको वो लगातार अपने मुंह में डालता रहा और ऐसे खाते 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 उसने बिल्लियों की जो उनको एक रोटी मिली थी उसके भी छोटे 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 टुकड़े करके पूरी रोटी खा गया और ये दोनों बिल्लियाँ मूर्ख बन गईं और मुंह लटकाकर बंदर को देखती रह गईं। इस कहानी से शिक्षा क्या मिली? शिक्षा इस कहानी से ये मिलती है कि हमें आपस में कभी भी लड़ना नहीं चाहिए। ये शिक्षा उन दोस्तों के लिए भी है जो क्लास में एक साथ पढ़ते हैं और अच्छे दोस्त हैं। अगर आपसे कोई लड़ाई करवा रहा है तो तीसरा व्यक्ति आपका फ़ायदा उठा लेता है। इसी तरह अगर घर में भाई बहन झगड़ा करते हैं तो बाहर वाले उनका फ़ायदा उठाकर उन दोनों का ही नुकसान कर देते हैं। इसलिए हमें आपस में कभी भी झगड़ना नहीं चाहिए, जितना है उसको ही आराम से बांटकर खाना चाहिए। है ना मज़ेदार कहानी? और इससे आपको बहुत अच्छी सीख भी मिलती है कि छोटी-छोटी बातों के लिए हमें कभी भी आपस में लड़ाई नहीं करनी चाहिए। इस कहानी को एक बार मैं आपके सामने फटाफट रीडिंग करूंगी। अभी तो मैंने आपको इसको समझा के पढ़ाया है, एक बार रीडिंग करूंगी, आप इस कहानी को याद कीजिए। कोई भी आपसे कहे स्टोरी सुनाने के लिए, आप ये मज़ेदार कहानी सुना सकते हैं। एक बार दो बिल्लियां जंगल में घूम रही थी। उन्हें एक रोटी दिखाई दी। दोनों बिल्लियां उसे खाने के लिए झगड़ने लगी। तभी वहां एक बंदर आया। बंदर बोला, लाओ यह रोटी मुझे दे दो, मैं इसे तुम दोनों में बराबर बराबर बांट देता हूँ। बंदर ने रोटी के दो टुकड़े किए और बोला, अरे इनमें एक टुकड़ा बड़ा है। फिर उसने बड़े टुकड़े का थोड़ा हिस्सा खा लिया। इस प्रकार बंदर हर बार रोटी के एक टुकड़े को दूसरे से बड़ा बताता रहा और तोड़ तोड़ कर खाता रहा। धीरे धीरे वह पूरी रोटी खा गया और वहाँ से चला गया। बिल्लियाँ मुंह लटकाकर देखती रह गईं और अंत में बहुत पछताईं। ठीक है, तो आप इस कहानी को याद कीजिए और घर में सबको सुनाइए। Thank you.